पाठ दो, bhim rao ki kameez, चित्रकथा। एक था भीमराव, उसकी कमीज फट गई थी। अब पहनने के लिए वह नई कमीज कहाँ से लाए? यह सोचते हुए वह इधर-उधर घूम रहा था। तभी उसे रुई का पौधा मिला और वह भीम से बोला,
अरे भीम, तुम्हारी कमीज कहाँ गई? मेरी कमीज फट गई, अब नई कमीज कहाँ से आएगी, यही सोच रहा हूँ। अरे भाई, तुम मेरी रुई ले जाओ ना, उसकी कताई बुनाई करके कमीज बना लेना।
रुई के पौधे ने भीम को रुई दे दी।
अरे वाह, अब मैं इस रुई से अपनी कमीज बनाऊंगा।
भीम रुई लेकर आगे चला। रास्ते में एक मकड़ी जाल बुन रही थी। भीम को देखकर बोली,
भीम भाई, यूं बिना कमीज के कहाँ जा रहे हो? और तुमने यह हाथ में क्या पकड़ रखा है? मेरी कमीज तो फट गई, रुई के पौधे ने रुई दी है, उसकी कताई बुनाई करके कपड़ा बनाऊंगा, तब मेरी माँ नई कमीज बनाएगी। भीम भाई, माँ का काम क्यों बढ़ा रहे हो? मुझे दे दो, कताई करके बुन देती हूँ। ठीक है।
देखते देखते मकड़ी ने कताई करके कपड़ा बुन डाला। अब भीम कपड़ा लेकर दौड़ पड़ा। रास्ते में उसे चूहा मिला।
अरे भीम भाई, दौड़ क्यों रहे हो? मेरी कमीज बनाने के लिए रुई के पौधे ने रुई दी और मकड़ी ने रुई की कताई करके बुन दी। अब माँ इसकी कमीज बना देगी। तब तो भीम भाई, यह कपड़ा मुझे दे दो, मैं अपने दांतों से कपड़ा काट दूंगा। ठीक है, कपड़ा तुम ही काट दो, मेरी माँ की मेहनत बच जाएगी।
अब भीम ने चूहे को कपड़ा दे दिया। पास में बैठी एक बया इन दोनों की बातें सुनकर बोली, लाओ भीम भाई, तुम्हारी कमीज सिलने का काम मैं कर देती हूँ।
अच्छी बात है।
बया ने मकड़ी के जाल से धागा बनाया और अपनी चोंच से छेद बनाकर फटाफट कमीज सिलने लगी। अब भीम की कमीज तैयार हो गई।
धन्यवाद दोस्तों।
कमीज इतनी बढ़िया बन गई कि भीम देखकर झूम उठा। आगे भीम की मुलाकात एक गिलहरी से हुई। उसे दौड़ता देखकर गिलहरी बोली,
अरे दोस्त, जरा रुको। नहीं नहीं, अभी नहीं, बाद में आऊंगा, मुझे अपनी माँ को बढ़िया सी कमीज दिखानी है।
भीम ने रुई से कमीज तक की पूरी कहानी गिलहरी को सुनाई। यह सुनकर गिलहरी बोली,
तब तो भीम भाई जरा रुक ही जाओ, मैं तुम्हारी कमीज पर अच्छा सा डिजाइन बना दूं। ठीक है।
गिलहरी ने फूलों से तरह-तरह के रंग लिए, अपनी पूंछ की कूंची बनाई और कमीज पर सुंदर डिज़ाइन बनाने लगी। इस तरह रंग बिरंगी कमीज तैयार हो गई। सुंदर सी कमीज देखकर भीम खुशी से नाच उठा और कमीज पहनकर माँ के पास पहुँच गया।
मामा, मेरी कमीज तो देखो, बताओ तो है ना बढ़िया?
वाह बेटा, इतनी सुंदर कमीज कहाँ से आई?
माँ, ये सुंदर कमीज तो रुई के पौधे, मकड़ी, चूहे, बया और गिलहरी ने मिलकर बनाई है।
देखा बेटा, किसी भी काम को मिलकर करो तो ऐसे ही बढ़िया काम होता है। शिक्षा, कोई काम मिलकर करने से ज़्यादा अच्छा होता है।